आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Oppo A78 5G और भाई साहब इसकी जो Oppo ने डिजाइनिंग वगैरह दी है काफी ज्यादा यूनिक है। यहाँ पे देख सकते हो कितना फ्लैट है और नीचे आप देखोगे तो काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। पर क्या आपको पता है इसके अंदर जो Hidden Features मिलते हैं वो कई गुना ज्यादा मिलते हैं आपकी बार, क्योंकि इसके अंदर एंड्रॉइड 13 आपको मिल जाता है। तो अगर आपने ये मोबाइल फोन खरीदा है या फिर खरीदने की सोच भी रहे हो ना, तो यार ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल हो सकता है। इसको मतलब अच्छी तरह से समझने के लिए आपका जरूरी है कि वीडियो को एंड तक ध्यान से देखते रहिए। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के करते हैं आपको काफी सारे Hidden Features. तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ, थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे ब्राइटनेस काफी ज्यादा है, तो यहाँ पे मैं ब्राइटनेस कम कर लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको काफी अच्छी यहाँ पे चीज बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे जैसे ही आप आओगे ना तो यहाँ पे देखिए वॉलपेपर एंड स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पर क्या है ना दोस्तों, जैसे कि नॉर्मल वॉलपेपर वगैरह यहाँ पे आप डाउनलोड वगैरह कर सकते हो, ये तो आपको भी पता होगा। और यहाँ पे जो लाइव वॉलपेपर है ना, एकदम आईफोन का, ये देखिए एकदम आईफोन की तरह लगता है। ये वॉलपेपर वगैरह काफी अच्छे हैं, यहाँ से इजीली अप्लाई कर लेना है। अगर आप मतलब ये तो नॉर्मल चीजें आप कर सकते हो, पर जो मैं बताने वाला हूँ वो यहाँ पे देखिए थीम स्टोर, ये भी आप अपनी मर्जी से कर सकते हो, एग्री कर लेना है। और यहाँ पे ओपन थीम स्टोर के अंदर जाकर डाउनलोड कर सकते हो, काफी अच्छी अच्छी थीम्स वो अपनी मर्जी से कर लीजिए। पर जो मैं बताने वाला हूँ उसके लिए देखिए यहाँ पे पीछे आना है और यहाँ पर देखिए आइकन्स का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है ना। आइकन्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखोगे तो जैसे कि आपके फेसबुक वगैरह है, इंस्टाग्राम वगैरह है, आप चाहते हो कि यार मुझे इनको मतलब बड़ा छोटा करना है, तो आइकन की साइज को आप बड़ा कर सकते हो। देखिए कितने बड़े हो चुके, छोटे करने चाहो तो छोटे भी कर सकते हो। और यहाँ पे जो यहाँ ऐप के नेम है ना, यहाँ पे फेसबुक, इंस्टाग्राम, आप इनको भी छोटा बड़ा कर सकते हो। देखिए कितने बड़े हो चुके हैं नेम, छोटा करना चाहो ये देखिए छोटे हो चुके हैं। तो इनको आप अपनी मर्जी से कस्टमाइज कर सकते हो जैसे भी आपको रखना है। और आप चाहते हो कि नहीं यार मुझे तो यहाँ पे नेम ही हाइड करना है, एकदम इनकी शक्ल देख के ही पहचाननी है, तो आपको इसको मतलब ये देखिए अब नाम हाइड हो जाएंगे। तो ये जो कुछ भी आप सेटिंग कर रहे हो उसको यहाँ पे नीचे अप्लाई कर लेना है। और आप यहाँ पे पूरा शेप चेंज करना चाहते हो, जैसे कि यहाँ पे फेसबुक का कुछ इस तरह का शेप है, ये देखिए अभी फोटोज के ऊपर फोकस रखिए, फोटोज का ऐसे ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। पेबल के अंदर करोगे पूरा चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर कस्टमाइज, कस्टमाइज के अंदर जाकर ये देखिए पूरा यहाँ पे इनका शेप भी चेंज कर सकते हो। देखिए जैसा भी आपको अच्छा लगता है वैसा इन चीज़ों को आप कस्टमाइज कर सकते हो, जैसा भी आपको अच्छा लगता है। तो अब आपको क्या करना है, बैक जाना है। और भी यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे कि कलर्स का ऑप्शन मिल जाता है। अब जैसे कि कलर्स के अंदर क्या है दोस्तों, जैसे कि ये वाईफाई वगैरह है, ये जितने भी हम जिसको भी ऑन करते हैं वो ब्लू कलर के अंदर है, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर आपको कुछ दूसरे कलर के अंदर दिखाता हूँ, जैसे कि यहाँ पे रेड करके या पिंक करते हैं, ये देखिए पिंक हो चुके हैं। तो अपनी मर्जी से इन चीज़ों को क-, यानी कस्टमाइज कर सकते हो, जो भी कलर आपका फेवरेट है उस कलर को आप यहाँ पे रख सकते हो, जो भी कलर आप रखना चाहो यहाँ पे रख सकते हो। कस्टम करना है तो वापस वही हो जाएगा जो आपका पहले का था। तो ग्रीन जैसा भी रखना है अपनी मर्जी से रख सकते हो। तो दोस्तों फिर से यहाँ पर आपको बैक जाना है और यहाँ पर देखिए क्विक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। अब ये क्या है, जैसे कि आपके वाईफाई वगैरह है, ठीक है ना, ये देखिए यहाँ पे जितने भी है इनका आपका शेप जो है वो राउंडेड शेप के अंदर है। तो आप चाहते हो मुझे राउंडेड शेप के अंदर नहीं यार, मुझे थोड़ा अलग चाहिए, तो ये देखिए कुछ इस तरह से कर सकते हो। ये देखिए कुछ इस तरह से हो चुके हैं। या फिर आप कहते हो कि यार मुझे थोड़ा अलग करना है, तो ये देखिए ऐसे कर लीजिए, जैसे भी जो भी शेप आपको अच्छा लगता है उस शेप के अंदर यहाँ पे आप कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बहुत ही मजेदार चीज बताता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर क्या है ना, कुछ भी जैसे आपके नोटिफिकेशन आए हुए इतने सारे, ठीक है ना, आप इसको क्लियर कर देते हो तो वो क्लियर हो जाते हैं, पर आप चाहते हो कि यार वो क्लियर नहीं होनी चाहिए, मैं मतलब एक महीने के बाद भी जाकर उनको संभालूं कि भाई मेरे पास किसका मैसेज आया था, क्या नोटिफिकेशन आया था, तो पूरी की पूरी हिस्ट्री आपके पास मौजूद होनी चाहिए। तो वो सब कुछ कैसे रह सकते हो? और दोस्तों आपके मोबाइल के अंदर पूरी हिस्ट्री मौजूद रहती है, बस उसके लिए आपको एक सेटिंग को ऑन करना रहता है। और उसी के साथ मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आप ऊपर बैटरी के परसेंटेज वगैरह देखना चाहते हो या फिर इंटरनेट की जो स्पीड है, कितने एमबी पर सेकंड आपके इंटरनेट की स्पीड चल रही है वो देखना चाहते हो, या फिर ये जो बैटरी का लोगो है ना आप इसको भी चेंज कर सकते हो अंदर बाहर, काफी यहाँ पे अच्छे अच्छे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर। अब जैसे मैं सेटिंग्स के अंदर गया ना तो यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन स्टेटस बार। अब यहाँ पे सबसे पहले स्टेटस बार के ऊपर लेकर चलता हूँ तो ये देखिए बैटरी स्टाइल। अब बैटरी के यहाँ पे काफी सारे स्टाइल मिल जाते हैं, जैसे कि ये कर लीजिए, लूप वाला काफी अच्छा लगता है, देखिए लूप के अंदर हो चुका है। और यहाँ पे मैं बैटरी के परसेंटेज को ऑन कर लेता हूँ, ये देखिए बैटरी के परसेंटेज यहाँ पे दिखने लग चुके हैं, आप देख सकते हो। और जैसे यहाँ पे लूप को छोड़ के मैं हॉरिजॉन्टल करता हूँ तो यहाँ पे बैटरी के परसेंटेज आप बाहर दिखाना चाहते हो या फिर बैटरी के परसेंटेज आप बैटरी के अंदर दिखाना चाहते हो, देखिए जैसे भी आपको दिखाना है वैसे आप अपनी मर्जी से रख सकते हो। और यहाँ पे देखिए रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन करने से क्या होगा दोस्तों, आपकी जो इंटरनेट की स्पीड है ना वो यहाँ पे ऊपर शो होने लग जाएगी कि कितनी एमबी पर सेकंड आपका जो इंटरनेट है वो चल रहा है। तो इसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब आपको बैक जाना है और अब मैं आपको वो बताता हूँ जो कि मैंने आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री के बारे में बताया था कि पूरी हिस्ट्री आपके पास मौजूद रहती है, वो कैसे होगा। तो यहाँ पे मोर सेटिंग के अंदर जाना है और यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन हिस्ट्री, अब इसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे इसको ऑन कर लेना है। अब मैंने ऑन कर लिया, एग्जाम्पल के मैं यहाँ पे देखिए इनको क्लियर करता हूँ, ठीक है ना, ये मैंने क्लियर कर दिया। अब ये देखिए जो भी मैंने क्लियर किया था वो पूरी हिस्ट्री यहाँ पर आ चुकी है, सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है आपको कि मेरे पास मतलब क्या क्या नोटिफिकेशन थे। तो इसको आप कभी भी आकर संभालोगे ना तो यहाँ पे टाइम वगैरह सब कुछ आपको पता रहेगा कि किसका मैसेज आया था, किसके नोटिफिकेशन वगैरह आए थे। तो यार ये आपके लिए फ्यूचर के अंदर बहुत ही ज्यादा यूजफुल हो सकता है। तो यार इसके लिए वीडियो को लाइक तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि यार मैं डबल टैप करूं तो स्क्रीन ऑफ हो जाना चाहिए और डबल टैप करते स्क्रीन ऑन हो जानी चाहिए। और एक तरीका और बताता हूं जो कि आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाला है। तो इसके लिए आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखना है और साइड में जाना है, ये देखिए मोर का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे डबल टैप टू लॉक, एक तो इसको ऑन कर लेना है, रेस टू वेक, ये बहुत ही ज्यादा आपके लिए यूजफुल होगा। इसके लिए मैं आपको बताता हूँ क्या इसको ऑन कर लेना है और इसको भी ऑन कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए डबल टैप की स्क्रीन ऑफ हो चुकी है, डबल टैप करोगे स्क्रीन ऑन हो चुकी है, देखिए। तो यहाँ पर आपको काफी ज्यादा फायदा हो जाएगा। और जो मैंने रेस टू वेक आपको ऑन कराया था ना, उसका क्या मतलब है, जैसे कि मैंने स्क्रीन को ऑफ किया, ठीक है ना। अब आपका मोबाइल ऐसे पड़ा है, अब आपको कुछ नहीं करना, सिंपली अपने मोबाइल को ऐसे उठाना है और आपकी जो स्क्रीन है ऑन हो जाएगी। तो यार ये रेस टू वेक जो है ना, ये काफी ज्यादा यूजफुल आपके लिए हो सकता है। यहाँ पे रेस टू वेक को आप ऑन कर सकते हो, क्योंकि आपको अगर टाइम वगैरह देखना है, ऑफिस वगैरह के अंदर बैठे हो तो आपको कुछ नहीं करना, मोबाइल को उठाना है और आपको यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे ऑन हो जाएगा, टाइम वगैरह देख सकते हो।
तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप चाहते हो कि यार ये दो मैं मतलब बैक वगैरह इधर से ला रहा हूँ तो आप कैसे कर सकते हो अपने मोबाइल के अंदर। आपके नीचे अगर बटन यहाँ पे शो हो रहे हैं या फिर आपने ऐसे कर लिया है, अगर आप वापस बटन लाना चाहते हो तो ये सब कुछ कैसे कर सकते हो, क्योंकि यार एकदम आईफोन की तरह अपना मोबाइल लगता है तो यहाँ पे बैक वगैरह जाने में काफी ज्यादा मजा आता है। तो इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और जैसे कि यहाँ पे एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, सिस्टम नेविगेशन के ऊपर जाना है और यहाँ पे बटन्स कर लेना है। अब आप देख सकते हो नीचे बटन्स आ चुके हैं, आप यहाँ पे दिखाता हूँ मैं, ये देखिए बटन आ गए हैं यहाँ पे, आप देख सकते हो। तो ये जो बटन है मतलब आप बटन रखना चाहो रख सकते हो। अगर आप लेफ्ट हैंड हो तो लेफ्ट हैंड के अंदर भी ये बैक बटन वगैरह कर सकते हो। और अगर आपको वही पसंद है जैसे कि मैं पहले बैक वगैरह ला रहा था तो गेस्चर्स पे यहाँ पे क्लिक करके वैसे जा सकते हो। यहाँ पे काफी मजा आता है बैक वगैरह जाने में। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको एक बहुत ही मजेदार ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि आपका कोई दोस्त आपसे मोबाइल मांगता है कि यार भाई मुझे सिर्फ कॉल करनी है, या फिर आपके बच्चे आपसे मोबाइल मांगते हैं कि यूट्यूब पर सिर्फ पढ़ाई करनी है, पर आपको शक है कि यार ये ऐसा बोल के कुछ और चीजें ना छेड़ ले, तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही अच्छी ट्रिक बताने वाला हूँ। जैसे कि इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर आपको मिल जाएगा यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सिस्टम यहाँ पे देख सकते हो आप लॉक स्क्रीन वगैरह, फेस लॉक वगैरह, फिंगरप्रिंट वगैरह लगा सकते हो आसानी से अगर आपको लॉक वगैरह लगाना है। पर जो मैं बताने वाला हूँ उसके लिए आपको जाना होगा सिस्टम सिक्योरिटी के अंदर, सबसे नीचे जाना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा पिन एप्स और यहाँ पे इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। अब जैसे मैंने इसको ऑन किया है, अब यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, जैसे कि किसी ने कॉल के लिए मांगा है तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे पिन कर लेना है इसको, ठीक है ना। अब ये पिन हो चुका है। अब दोस्तों आप इसको मतलब जितना चलाना चाहो चला सकते हो, पर बैक वगैरह जाना चाहोगे तो नहीं जा सकते। देखिए बैक नहीं जा सकते। अगर आपको बैक जाना है तो जो बैक बटन और जो यहाँ पे रिसेंट एप्स वाला बटन है, इन दोनों को ऐसे साथ में प्रेस करके रखोगे तभी आप बैक जा सकते हो। पर आप सोच रहे होंगे यार ऐसे तो कोई समझदार होगा तो वो खुद ही बैक चला जाएगा, तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होता है। यहाँ पे आप लॉक भी लगा सकते हो, जैसे कि हमने इसको यहाँ पे ऑन किया था इसको, यहाँ पर आप लॉक भी लगा सकते हो, ये देखिए। और अगर आपने पहले से लॉक लगा रखा है ना, तो जब तक आप उस लॉक को नहीं खोलोगे तब तक अगला वाला इस ऐप को अनपिन नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों ये काफी ज्यादा अच्छा आपके लिए हो सकता है और फ्यूचर के अंदर आपको यहाँ पे इसकी कभी भी जरूरत पड़ सकती है। तो यार इसके लिए अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि मुझे यार एक साथ में दो ऐप्स को यूज करना है, यानी कि आप चाहते हो कि यार मुझे यूट्यूब पर वीडियोस भी देखनी है और व्हाट्सएप पर चैटिंग भी करनी है, या फिर व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम दोनों पर किसी का काटना है, तो यार आप दोनों को एक साथ में कैसे चला सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए मैं आपका यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ यूट्यूब, ठीक है ना। अब मैंने यूट्यूब ओपन कर लिया। अब आपको क्या करना है, थ्री फिंगर से इसे लेके जाना है और यहाँ पे जैसे कि मैं दूसरा यहाँ पे मैसेजेस को ओपन कर लेता हूँ एग्जाम्पल के लिए, तो यहाँ पर आप दोनों को चला सकते हो। देखिए मैसेजेस, मैसेजेस को भी चला सकते हो और यहाँ पर ये देख सकते हो यूट्यूब तो ऊपर चलता ही रहेगा। और आप इनको बड़ा छोटा करना चाहो तो जैसे कि मैं यूट्यूब को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, ये देख सकते हो, तो आप इनको बड़ा छोटा भी कर सकते हो। और अगर इनको रिप्लेस करना है तो आप यहाँ पे ऊपर लेके जा सकते हो। देखिए मैसेज को ऐसे ऊपर भी लेके जा सकते हो। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप एक साथ में दो ऐप्स को चला सकते हो। और अगर पूरा आपको जैसे यूट्यूब रखना है तो ऐसे करोगे पूरा यूट्यूब आ जाएगा। तो यार काफी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पे एक साथ में दो ऐप्स को आसानी से चला पाओगे। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आपने सुना होगा कि यार हमारे Oppo A78 5G के अंदर आपको 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। और आप भी सोच रहे होंगे कि यार मेरा मोबाइल जो है इतना स्मूथ कैसे चल रहा है। तो दोस्तों इसके लिए आपको 90 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज का ऑप्शन मिलता है। और उसका मतलब क्या मतलब है 90 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज में क्या डिफरेंस होता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर जैसे कि डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर जाना है। ये देखिए अब यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि डार्क मोड का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि आप नाइट में मोबाइल को ज़्यादा यूज करते हो तो डार्क मोड कर लीजिए, पूरा ब्लैक हो जाएगा आपका मोबाइल और काफी अच्छा भी लगता है और बैटरी भी थोड़ी ड्रेन कम होती है। तो अभी के लिए मैं मतलब वीडियो के लिए मैं यहाँ पे लाइट मोड कर लेता हूँ। और यहाँ पे शेड्यूल भी कर सकते हो, जब रात होगी तो ऑटोमेटिक यहाँ पे डार्क मोड हो जाएगा और दिन होगा तो लाइट मोड हो जाएगा। और यहाँ पर जैसे कि नीचे जाते हो तो स्क्रीन का जो कलर है उसको भी आप चेंज कर सकते हो, जैसे कि विविड है अभी आप इसको नेचुरल कर सकते हो, देखिए काफ़ी फ़र्क देखने को मिल जाता है। और वार्मर करना चाहते हो या फिर डिफ़ॉल्ट रखना चाहते हो वो अपनी मर्जी से रख सकते हो। और यहाँ पर आपको आई कंफर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, इसको जरूर यूज़ कीजिए, क्योंकि अगर आप मोबाइल में पढ़ाई करते हो या फिर दोस्तों आप ज़्यादा चैटिंग वगैरह करते हो मोबाइल के अंदर तो इसको ज़रूर ऑन कर लेना, क्योंकि इससे आपकी आंखें जो है ना उस पर बहुत ही कम असर होगा, तो आप इसको ऑन रख सकते हो। और यहाँ पे डिस्प्ले साइज का ऑप्शन मिल जाता है, डिस्प्ले की साइज बढ़ा सकते हो, देखिए लार्ज कर सकते हो, छोटी कर सकते हो। और यहाँ पे जैसे कि फ़ॉन्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है, फ़ॉन्ट को बड़ी छोटी करना चाहो तो वो भी कर सकते हो अपनी मर्जी से, जैसे भी आपको रखना है वैसे इन चीज़ों को आप रख पाओगे। और दोस्तों यहाँ पे देखिए वीडियो कलर इनहेंसर, इसको भी आप यूज़ कर सकते हो। वीडियो कलर इनहेंसर ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जैसे कि सपोर्टेड ऐप को यहाँ पे कर लेते हैं। अब यहाँ पे अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन है तो वो ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है, जैसे कि यूट्यूब वगैरह। तो यहाँ पर आप कुछ भी देखोगे ना, जैसे कि आपने हॉटस्टार डाउनलोड कर रखा है तो उसके अंदर आपको वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पे आपके आ जाता है स्क्रीन रिफ्रेश रेट। अब यहाँ पे मैंने हाई कर रखा है, यानी कि 90 हर्ट्ज पे कर रखा है, तभी आपका जो मोबाइल है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चल रहा है। तो आप इसको 60 हर्ट्ज पर भी रख सकते हो, उससे थोड़ा सा मतलब इतना स्मूथ नहीं चलेगा। यहाँ पे आपको बता भी रहा है कि स्टैंडर्ड और हाई में कितना ज़्यादा डिफरेंस है, यानी कि अगर आप आपके मोबाइल के अंदर गेमिंग वगैरह करते हो तो आपको नाइन्टी हर्ट्ज पे रखना है, या फिर आपको कोई ज़रूरी काम करना है तो आपको नाइन्टी हर्ट्ज पर ही रखना है, या फिर आप नॉर्मल काम करते हो तो आपको सिक्सटी हर्ट्ज पे रखना है। आप सोच रहे होंगे यार मैं तो नाइन्टी हर्ट्ज पर ही रखूंगा क्योंकि फिर इतना अच्छा होता है तो, पर दोस्तों इससे बैटरी थोड़ी ड्रेन ज़्यादा होती है। अगर आप नाइन्टी हर्ट्ज पे रखते हो तो बैटरी बहुत ही जल्दी चाटेगा आपका मोबाइल, इसलिए आपको सिक्सटी हर्ट्ज पे रखना चाहिए अगर आप नॉर्मल यूज करते हो अपने मोबाइल को। तो यार दोस्तों वीडियो काफी लंबी हो चुकी है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आज के लिए वीडियो को समाप्त करना चाहता हूं। और दोस्तों अगर आपको मतलब और भी कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं आपके लिए Part 2 और बनवा दूंगा इसका, मतलब जो Part 2 है वो अलग से और अपलोड कर दूंगा इसी चैनल के ऊपर। तो दोस्तों आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट या डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी, आप मुझे पूछ सकते हो। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी ना तो यार लाइक जरूर कर देना, और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि अभी तो मैं Oppo A78 5G के बारे में कैमरा टेस्ट वगैरह बहुत ही कुछ बताने वाला हूं। तो मिलते हैं इसी किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।